नमस्कार, जय श्री राधे, हर हर महादेव। मैं श्रुद्र राकेश चतुर्वेदी आप सभी का स्वागत करता हूं, सादर अभिनंदन करता हूं। आज हम आ गए हैं dainik rashifal के सफ़र में आज के 12 की 12 राशियों का हाल। लेकिन सबसे पहले जान लेते हैं aaj ka panchang. आज राहुकाल, आप आज जो है ज्येष्ठ कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि है। आज आपके लिए जो राहुकाल रहने वाला है वह आपके लिए तीन बजे से लेकर साढ़े चार बजे तक रहेगा। इस बीच आपको किसी भी तरीके का शुभ कार्य या यात्रा इत्यादि करने से परहेज करना है। आज आपके लिए शुभ वेला जो है वह प्रातःकाल सात बजे से लेकर नौ बीस तक रहेगी। इस बीच आप शुभारंभ इत्यादि कर सकते हैं। बात करते हैं आज के राशिफल में। सबसे पहले राशि चक्र की पहली राशि मेष राशि। मेष राशि वालों के लिए आज, व्यापारियों के लिए आज थोड़ा सा दिन कठिन होने वाला है। कहीं ना कहीं मुश्किलें आज आपका साथ पूर्ण रूप से देती हुई नजर आ रही हैं। आज आपका पार्टनर आपके साथ कुछ बड़ा धोखा इत्यादि कर सकता है। विशेष करके आप अगर सहभागिता के व्यापार में हैं, आपके लिए थोड़ा सा संभल कर रहने का दिन है। सेहत में आज गिरावट आ सकती है, कोई छोटी मोटी बीमारी परेशानी आपको लगी रहेगी। आज अपनों के साथ संबंधों में दूरियां आती हुई दिखाई दे रही हैं। बात करते हैं अगली राशि वृषभ राशि। वृषभ राशि वालों के लिए आज यात्रा इत्यादि का पूर्ण योग बन रहा है। आज घर में कोई शुभ कार्य, पूजन, हवन इत्यादि का भी कार्य आज संपन्न हो सकता है। जीवन साथी के साथ शुभ समाचार मिलने का पूर्ण योग आज दिखाई दे रहा है। आज विशेष करके अगर आप करियर के लिहाज से दिन ढूंढ रहे हैं तो आज वह दिन आपके जीवन में आ गया है जिस दिन की आपको तलाश थी। अगर कहीं से भी इंटरव्यू इत्यादि के लिए जाने वाले हैं आप, तो वहाँ से आपको शुभ समाचार मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। बात करते हैं अगली राशि मिथुन राशि। मिथुन राशि वालों के लिए कैसा होने वाला दिन? मिथुन राशि वालों के लिए आज सेहत के लिए बहुत ही अच्छा दिन रहने वाला है। बहुत दिनों से चली आ रही परिवार में लगी रही बीमारियों का जो तांता था वो कहीं ना कहीं टूटेगा। आज आप उससे निजात पाने में कामयाब होंगे। आज व्यापार में कोई बड़ी हानि होने की संभावनाएं बन रही हैं, तो कहीं से भी अगर कोई मोटा इन्वेस्टमेंट इत्यादि आप करने का विचार कर रहे हैं तो थोड़ा सा संभल जाइए और अपनों की सलाह लेकर तब आप उसको बढ़िए। दाम्पत्य जीवन में आज तनाव पूर्ण रूप से रहेगा। आप दोनों के बीच तकरार, नोकझोंक बढ़ती हुई आज दिखाई दे रही है। बात करते हैं अगली राशि कर्क राशि। कर्क राशि वालों के लिए कैसा होने वाला है आज का दिन?
कर्क राशि वालों के लिए आज कोई पुराना साथी आपके जीवन में वापसी कर सकता है, जिसके आपके चेहरे पर एक बार फिर से मुस्कान आएगी। कार्यक्षेत्र में आपका कोई अपना सहयोगी आपकी मदद करने के लिए आगे आएगा, जिससे आपकी मुश्किलें आसान होती हुई नज़र आएंगी। आज आप अगर कहीं से भी संबंधों में कुछ नोकझोंक बढ़ता है तो उसको आप शांतिपूर्वक निपटा लें, नहीं तो यह तनाव बहुत बड़ा रूप लेता हुआ दिखाई दे रहा है, विशेष करके पति पत्नी और प्रेमी प्रेमिका के संबंधों में। बात करते हैं अगली राशि सिंह राशि। सिंह राशि वालों के लिए कैसा होने वाला है आज का दिन? सिंह राशि वालों के लिए आज आपका मन अध्यात्म में ज़्यादा रहेगा और कहीं ना कहीं आप अपने सांसारिक जीवन से, भौतिक जीवन से दूरी बनाते हुए नजर आएंगे। आज आपको प्रेम में धोखा मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर आप नए नवेले संबंध में हैं विशेष करके तो आपको धोखा मिल सकता है। आप अपने संबंधों को लेके निराशा में आ सकते हैं। आज करियर में आपके उन्नति निश्चित है। आज शुभ योग आपके करियर को लेके है। आज आपकी खास करके इनकम संबंधी वृद्धि आज होगी और कहीं ना कहीं से आय के स्रोत बढ़ते हुए नजर आएंगे। बात करते हैं अगली राशि कन्या राशि। कन्या राशि वालों के लिए कैसा होने वाला है आज का दिन? कन्या राशि वालों के लिए आज आपको सफलता पाने के लिए परिश्रम ज़्यादा करना पड़ेगा। फल कम मिलने की वजह से कहीं ना कहीं मानसिक रूप से परेशान रहेंगे। आज आपके बिगड़े हुए काम बनते हुए नजर आएंगे। आज आप अपने सामने आ रही बाधा को किसी भी प्रकार से पार करने का आत्मविश्वास लेकर आगे बढ़ेंगे, जिससे आपके जीवन में कहीं ना कहीं सफलता मिलती हुई दिखाई दे रही है। आज आपके लिए विपरीत परि खास करके संबंधों के मामले में विपरीत स्थिति होने वाली है और तनाव और तकरार की स्थिति बनेगी। बात करते हैं अगली राशि, राशि चक्र की तुला राशि। तुला राशि वालों के लिए कैसा होने वाला है आज का दिन? तुला राशि वालों के लिए अगर आज आप यात्रा इत्यादि का प्लान कर रहे हैं तो स्थगित कर दीजिए तुरंत। खास करके अगर परिवार के साथ आप यात्रा करने का विचार कर रहे हैं तो वहाँ पर कुछ स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं बीच में अड़चन दे सकती हैं, तो पहले ही सावधान होकर आप अपनी यात्रा को स्थगित कर दें। आज आपके लिए थोड़ा सा संभल कर, सोच कर, विचार कर निर्णय लेने का दिन है। कहीं भी आप जल्दबाजी में, हड़बड़ाहट में आकर कोई फैसला ना लें, विशेष करके अपने जीवन से संबंधित, व्यक्तिगत जीवन और संबंधों से संबंधित कोई फैसला ना लें। आज किसी साथी से, अपने सहयोगी से आपको आर्थिक सहायता लेने की नौबत आ सकती है और आपको उसकी सहायता मिलने के बाद आपके चेहरे पे मुस्कान बढ़ जाएगी। बात करते हैं अगली राशि वृश्चिक राशि।
वृश्चिक राशि वालों के लिए आज विशेष करके आपको अपने बच्चों पर ध्यान देने की ज़रूरत है। आज गलत संगत में पड़कर आपका बच्चा आपके लिए मुसीबत बढ़ाता हुआ नजर आ रहा है। आज आप घर में किसी बड़े बुजुर्ग की स्वास्थ्य संबंधी चिंता से भी ग्रसित नजर आएंगे। संबंधों के मामले में आज कष्टकारी दिन होने वाला है। बात करते हैं अगली राशि धनु राशि। धनु राशि वालों के लिए कैसा होने वाला है आज का दिन? धनु राशि वालों के लिए आज करियर के लिहाज से बहुत ही शुभ दिन होने वाला है। अगर कहीं से भी आप अपना करियर नया स्टार्ट करना चाहते हैं या नए व्यापार की शुरुआत करना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत ही शुभ दिन होने वाला है। आज किसी करीबी मित्र के साथ वाद विवाद बढ़ सकता है और उससे रिश्तों में तनाव आ सकता है। आज सामाजिक कार्यों में आपका मन ज़्यादा नहीं लगेगा, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं आप थोड़ा सा मानसिक रूप से विचलित भी नजर आएंगे। आज प्रेम संबंधों के लिए दिन मिला जुला रहेगा, सामान्य रहेगा। नोकझोंक के बीच आप एक दूसरे को सहयोगपूर्ण भावना से देखते हुए नजर आएंगे। बात करते हैं अगली राशि मकर राशि। मकर राशि वालों के लिए कैसा होने वाला है आज का दिन? मकर राशि वालों के लिए आज आपके कार्यस्थल पर कहीं ना कहीं काम का बोझ बढ़ने की वजह से मानसिक रूप से आप परेशान होते हुए नजर आएंगे। आज आपका पद और आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बढ़ जाने के बाद कहीं ना कहीं वर्कलोड ज़्यादा रहेगा, जिसकी वजह से आप कहीं ना कहीं मानसिक रूप से विचलित होते हुए नजर आएंगे। आज बहुत दिनों से नौकरी तलाश कर रहे लोगों के लिए एक बार फिर से निराशा का सामना करना पड़ सकता है। आज रोमांस के मामले में दिन बहुत ही शुभ है। आज आप अपने सहयोगी के साथ, अपने पार्टनर के साथ कुछ क्वालिटी टाइम स्पेंड करते हुए नजर आएंगे। आज मकर राशि वालों के लिए कोई नए कार्य की शुरुआत करने का विचार आप कर रहे हैं तो आपके लिए दिन शुभ है। बात करते हैं अगली राशि कुम्भ राशि। कुम्भ राशि वालों के लिए कैसा होने वाला आज का दिन? कुम्भ राशि वालों के लिए आज नौकरी में ट्रांसफ़र इत्यादि की संभावनाएं पूर्ण रूप से बन रही हैं। आज बहुत दिनों से अगर स्थानांतरण के लिए आप प्रयास कर रहे थे तो वहां से कुछ शुभ समाचार आपको मिल सकता है। आज आपकी आय में अभूतपूर्व वृद्धि का योग दिख रहा है। कहीं ना कहीं से अचानक आकस्मिक धन लाभ की पूर्ण योग दिखाई दे रहा है। आज आप अगर प्रेमी प्रेमिका हैं तो आप कहीं बाहर इत्यादि घूमने इत्यादि का भी प्लान आप कर सकते हैं। और पुराना टूटा हुआ संबंध आज एक बार फिर से जुड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। बात करते हैं अंतिम राशि मीन राशि। मीन राशि वालों के लिए आज आपको थोड़ा सा अपने खाने पीने की आदतों में सावधानी बरतने की ज़रूरत पड़ेगी, नहीं तो कहीं ना कहीं आपको स्वास्थ्य संबंधी कोई बड़ी परेशानी, विशेष करके पेट से संबंधित कुछ रोग आपको परेशान करता हुआ नजर आएगा। आज व्यापार में लिया गया कोई बड़ा निर्णय आपको परेशान कर सकता है। आज कुछ बड़े इन्वेस्टमेंट की तरफ आप अगर प्रोसीड करने जा रहे हैं तो थोड़ा सा संभल कर निर्णय लीजिए। आज जीवन साथी के साथ कहीं ना कहीं स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं को लेकर आपकी परेशानी बढ़ती हुई नजर आ रही है। तो आज के राशिफल में बस इतना ही। आप सबके साथ आगे आने वाले दिनों के राशिफल के साथ हमारी मुलाकात होगी।
तब तक आप अपने कमेंट के ज़रिए अपने विचार और अपने प्रश्नों को रखना ना भूलिए। नमस्कार, जय श्री राधे।